और you friends, चलिए आज और एक नई टूर पे। ये भी plot Karjat Murbad हाईवे से कनेक्टेड plot है, मगर ये इसका एंट्री karjat murbad road से लिया हुआ है, plot पीछे की साइड में है। जो रोड लिया है उसका एग्रीमेंट है रोड का, देख लीजिए। टोटल 50 गुंठे का plot है। Owner price 4 lakh rupees, negotiable. Markewadi kadav से पहले दोनों साइड उसने रोड की डिमार्केशन करके रखा हुआ है। Plot टेबल land है, दूसरा kadav से पहले है। Investment पर्पस के हिसाब से, farmhouse के हिसाब से ये plot सूटेबल है। ये जो लास्ट पोल है यहाँ से होता है plot चालू। ओनर ने इसमें एक बोरिंग किया हुआ है, वो भी आपको मैं दिखा दूंगा। Plot पूरा डिमार्केशन किया हुआ है पोल मार के। सामने आप जो वाइट देख रहे हैं ये है बोरिंग का, उन्होंने जो आउटलेट निकाला है वो है, देख लीजिए। बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप मुझे कॉल या व्हाट्सअप कीजिए। और एक बात है, जो लोगों को टाइम की वैल्यू नहीं है, सिर्फ बोल बोल के हाँ हाँ करके फिर वो आते नहीं है, मेरे लिए वो इंसान की वैल्यू नहीं है। क्या हो रहा है अब ज़्यादा ही हो रहा है, मतलब अब हमने एक ये सिस्टम बनाने का ये सोचा है कि हम आपसे साइट विज़िट की चार्ज लेंगे, ताकि एक तो पहला जो टाइम पास वाले हैं वो कम हो जाए, दूसरा जिनको टाइम की वैल्यू ही नहीं है वो कम हो जाए। जो एक्चुअल बायर हैं वही आएंगे, जो प्रॉपर रहेंगे वही हमसे जुड़ेंगे, हम उनसे जुड़ेंगे। अच्छे लोगों से मिलना और जुड़ना अच्छा लगता है। बाकी क्या होता है कि बोल देते हैं, फिर हमने हमारे वो हिसाब से शेड्यूल बनाया हुआ है, फिर वो आते नहीं है, कुछ ना कुछ बहाना निकाल देते हैं, हमारा शेड्यूल तो टूट गया। और हमारा फिक्स है कि हम दिन के एक या दो ही साइट विजिट देते हैं, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि क्या वो थुक पट्टी लगाने वाला काम होता है, फटाफट एक को दिखा उसको भगा के दूसरे को दिखा, वो नहीं। सुकून वाला काम चाहिए। आने वाला दो अढ़ाई घंटे की दूरी से आ रहा है तो उसको सेटिस्फेक्शन मिलना चाहिए कि मैं अगर आया हूँ और plot देखा हूँ तो वर्थ है। चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं।